Ministry of Environment, Forest and Climate चिन के आंकड़े के मुताबिक भारी धातु एवं वायू परदूसण मानव जीवन के लिए सबसे बड़ा खत्रा बताया जा रहा है भारी धातु परदूसण यानि कॉपर, जींक, लेड, मरक्यूरी, यूरेनियम, इत्यादी जैस, मेटल का वायूमंडल एवं परयावरण में अधिक मात्रा में हो जाना भारी धातु यानि जिसकी मुलेकुलर नंबर्स 20 से जादा और डेंसिटी 5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब से जादा हो जब ये धातु पे या भोजन के माध्यम से हमारे शरीर में परविश करते हैं तो कई परकार की बिमारियां होती हैं जिस कारण इसे मानाव जीवन के लिए खत्रा बताया जा रहा है इसका मुख्य कारण कलकर खानों द्वारा नदियों में सिधे बहाए जाने वाले कच्रा शहरो द्वारा निकाले गए कच्रे को सीधे नदियों में परवा कर देना एवं खेतों में अधिक मात्रा में उर्वरक एवं किटनासक को का उपयोग करना है खेतों में किटनासक एवं उर्वरक की जादा इस्तवाल करने के कारण उसकी उर्वरत छमता एवं जलधारण छमता कम हो जाती है जिस कारण फसल की उबज पहुत ही कम होती है हम जानते हैं कि धातू का मुख्य सुरूत पहाड एवं चटान होते हैं और इनके खनन से निकाले गए वेश्ट मट्रियल भी धातू परदूसन के मुख्य कारण है धातू होने के कारण इसके परदूसन का असर बहुत ही लंबे समय तक होता है और इसका प्यूरिफिकेशन बहुत ही मुश्किल और महंगा होता है अगर भारी धातू का असर खेतों में अधिक हो गया तो फसल की उपज बहुत ही कम हो जाएगी और ये बहुत लंबे समय तक चलेगा जिस कारण बहुत ही बड़ी समस्या का सामना करना पड़ सकता है अब बात करते हैं एयर पॉलूशन के बारे में यानि 21% oxygen, 78% nitrogen, 0.2% CO2 and 0.8% में बाखी सभी गैस ये गैस का standard quality माना जाता है वायू परदूसन के मुख्य कारक CO2, SO2, CO and CFC जैसी गैसेज है इनका मुख्य कारक इंड़स्ट्री एवं गाडियों द्वारा निकला धुँआ है हाला कि इंधन के incomplete combustion के कारण भी CO1, carbon dioxide जैसे हानिकारक गैस रिलीज होते हैं वायू परदूसन के कारण कई परकार की स्वास एवं फेपने की बिमारियां होती है हाला कि ozone layer में छती वायू परदूसन का ही मुख्य कारण है इसे green house effect भी कहते हैं जिस कारण वातावरण में temperature बहुत हाई हो जाता है भारत की राजधानी दिली में air pollution हमेशाथ चर्चे में रहता है जहां air quality AQY पे यानि air quality index में 200 से अधिक पाया जाता है हाला कि स्वक्ष वायू की air quality index में रीडिंग 50 से 90 के बीच होती है मगर देली में पेंड पौधों की कमी एवं वाहनों की अधिक मात्रा में उप्योग मुख्य कारण है देली में greenhouse gaso के releasing origin बहुत ही जादा है मगर पेंड पौधों की कमी होने के कारण करवंडाई oxide decompose नहीं हो पाता है भारी धातू परदूसन का असर भी दिली की यमुना नदी में देखने को मिला जिस कारण यमुना नदी में बहुत ही मात्रा में जाग बनने शुरू हो गए थे पेट्रोलियम एवम कोल एनरजी पर निर्भरता वायू परदूसन के मुख्य कारण बताए जाते हैं परदूसन को और अच्छे से बिस्तारित रूप से हम वीडियो सेक्षन में डिस्क्राइब करेंगे अगर आपका कोई कोश्चन्स हो तो कमेंट सेशन में जरूर मैंसर करें फिर मिलते हैं अगले सेशन में तब तक के लिए पढ़ते रहें स्वफ्त रहें और सुरक्चित रहें धन्यवाद